पंखों से कुछ नहीं होता होसलों से उडान होती है। आपके सपने कितने बड़े हैं ये तै करते हैं कि आप कहां तक जाएंगे। लेकिन जिनकी आखें ही नहीं होती वो क्या सपने देखते हैं। जिनकी आखें नहीं हैं उनके सपने भी छोटे नहीं होते और ये बात और पुखता तरीके से साबित होती है जब आज नेत्रहीनों का क्रिकेट वर्ल्ड कप मध्धि प्रदेश की धर्ती पर हो रहा है। इन दौर पर होने वाले इस मैच ने को देखने के लिए देश दुनि के अपिसोड में हम राग्विन जी से बात करेंगे और जानेंगे कि इस क्रिकेट मैच ने इस क्रिकेट के पैशन ने खिलाडियों की जीवन में किस तरह के बदलाव लाए हैं। के इस खेलने उनकी जीवन को किस तरह के से बदला है। में तरह बड़ा बदलाव देखता था वो बदलाव देखकर के मुझे लगता था कि जैसे आपने कहा कि बास्तम में ये कुछ भी कर सकते हैं। सब कुछ कर लेने के छमताने के अंदर है। एक हो सकता है मेरा सवाल बहुत बचकाना हो, साइदा समेदन सील भी हो, लेकिन जब कोई भी विक्ती नित्रहीन क्रिकेट के बारे में सुनता है, तो उनके मन में एक सवाल आता है कि जो लोग आखिर देख नहीं सकते, वो क्रिकेट जैसा एक्टिव गें, गेंद, बला, व साहराजा दसरत सबदबेदी बार्ड चलाते थे, और बहुत पुरानी बात नहीं, अगर अभी हम आ करके देखें, तो प्रतहीरा चुहान सबदबेदी बार्ड चलाते थे, तो जहां से आवाज आती है, उस जगए पर अपनी सारी इंदुरियों को केद्रत करके, पुरी सक पहर में नेत्रहीन क्रिकेट सभी के लिए होसलों का कारण है लेकिन अगर हम विशेश करके मध्य प्रदेश की बात करें जैसा आपने बताया कि कुछ खेलाडी हैं जिन्होंने कभी सहर नहीं देखा था जो कभी ट्रेन में नहीं बैठे थे आज जब वर्ल्ड कप का मैच और एक और इंटरेस्टिंग फैक्ट भारत की टीम विश्व विजेता है लगातार दो बार वर्ल्ड कप जीत चुकी है और इस बार वर्ल्ड कप मध्य प्रदेश में हो रहा है तो वर्ल्ड कप होने से मध्य प्रदेश में क्या आपको लगता ह कि संभावनाएं और पढ़ेंगी या बीते कुछ पर्षों में खिलाणियों का ट्रेंड किस तरीके से बदला है वर्ल्ड कप का पहला मैच अभी दिल्ली में हुआ है और एक मैच मदप्रदेश के इंदोर में हो रहा है भारत और ऑस्टेलिया के बीच में हैं और इसका फैनल मैच चैनन स्वामी स्टेडियम बैंगलॉर में होगा मैं देख रहा हूँ पिछले वर्ल्ड कप से इस वर्ल्ड कप के बीच वजो बड़ा बदलाओ देख रहा है हमें वो छोटी छोटी जगे से खिलाडी मिले है हमारा भी जो एक मदप्रदेश की टीम के कैप्टन है और भारती टीम के खिलाडी है वो बुरानपोर के खरगोन के भीकन गाओं के रहने वाले एक ट्राइब लड़का है और मैं कहूं जब फिल्डिक की बात करते हैं तो उसको देखर करके जौन्टी रोट से आदाते है अभी बीते कुछ समय में क्यूंकि आप बूर्ड के चेर्मेन भी हैं किस तरह के नए प्रयास किये हैं और खेलाडियों को जूड़ने के लिए गाओं तक पहुचने के लिए नई प्रतिभाओं को बाहर लने के लिए एक गेम, एक बार सहर आना, एक बार उनको कोचिंग मिल जाना उनके जीवन में नई रोसनी पैदा करता है अगर मैं कहूं मदप्रेस में जो खिलाडियों की खोज के वारे में तो हमारे मदप्रेस सरकार के दोरा बड़ी संख्या में पृतिक जिले में CWSN होस्टल चला जाते हैं हम लोग ने उनको अपना एक टारगेट एरिया मना और उसमें से हम लोगों ने कुछ खिलाडियों को निकाला फिर जिस तरह से टैलेंट हंट करते हैं हम लोग जगए जगए पर जाते हैं खिलाडियों को मौका देते हैं बड़ा कठेन होता है किसी को बोलना कि नेत्री ही ने जाकर क्रिकेट खिलेगा सामनते है गाउं में छोटी जगए उपरे धार ना है कि नेत्री ने वो क्या कर सकता है जब इन खिलाडियों को दिखाते हैं कि योबराई सिंग इनका एड़ कर रहा है वो आकर के कोई बात बोलते हैं तो लोगों को अपील करता है और मुझे बताते हुए एक बड़ी खुसी हो रही है आपको कि इस वर्स से हम लोगों ने मद प्रेस के अंदर में एक बच्चियों की टीम भी तैयार किये बुमन क्रिकेट की और वो भी बहुत अच्छा खेल रही है और वो चोटी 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 जगसे पिपरिया में हम लोगों ने वी उसकी सिलेक्शन ट्राइल रखा था इतनी चोटी चोटी जगसे प्रतिवाया आ रही है पहले 200-300 बच्चों को ट्राइल करते हैं पिर दीमे करते करते हैं 15-17 बच्चों तक हम उसको स्लेक्ट करते हैं तो जितने भी बच्चे आते हैं वो अगली तयारी में जोट जाते हैं और अगले बर्स लंदन में ब्लैंड बुमन का वर्ल्ड कप होने वाला है मुझे उम्मीद है मद्प्रदेश की बेटियां उसमें भी खेलेंगी यह हम लोगों का सपना है तो जैसा कहा कि आईए शोर मचाईए इनका होसला बढ़ाईए हम भारत देश के लोगों ने क्रिकेट को धर्म तक बना दिया है ऐसे में जब आपके प्रदेश में जब आपके सहर में नेतरहिनों का वर्ल्ड कप होने वाला है तो मुझे पूरा भरुसा है कि आप इस मैच को देखने के लिए भी जरूर पहुचेंगे सोर मचाएंगे और उनका होसला बढ़ाएंगे हमें समय देने के लिए रागविन जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद और जो नई प्रयोग क्रिकेट काडमी कर क्रिकेट बूर कर रहा है इसके लिए आपको बहुत सारी कर लिए इसके साथ ही आप फेस्बुक ट्रिटर और इंस्टाग्राम पर भी हम सजोड़ सकते हैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद